आज बनाएंगे चने की दाल का बहुत ही टेस्टी, हेल्दी, यूनिक सा नाश्ता। इसे बनाना भी बहुत ही इजी है। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस recipe को बनाने के लिए हमने एक कप चने की दाल को पाँच से छः घंटे के लिए अच्छे से भिगो लिया और ये इतनी भीग गई है कि अच्छे से टूट रही है। अगर समय कम हो तो आप इसे गर्म पानी में भी भिगो कर रख सकते हैं। अब हमने सारी दाल को मिक्सी जार में डालना है और ध्यान इस बात का रखना है कि इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। अब इस दाल में डालेंगे दो लाल मिर्च, साथ में डालेंगे एक से डेढ़ साबुत धनिया, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच डालेंगे ज़ीरा, एक चम्मच डालेंगे सौंफ। ये सारी चीज़ें ना इसके बिल्कुल भी मत करिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर देती हैं इस recipe में। अब डालेंगे इसमें आधा चम्मच अजवाइन। ये चीज़ें ना बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया और इन्हें निकाल लिया एक बर्तन में। हल्का सा दरदरा रहे तो रहने दीजिएगा, पर पानी बिल्कुल ना ऐड करिएगा। अब इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे हमने तीन हरी मिर्च काटी हैं, एक इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट कर दिया, वो डाला। और यहाँ पे हमने दो चम्मच के करीब चने की दाल को निकाल दिया था साबुत, वो डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो बड़े मीडियम साइज़ के आलू को कद्दूकस कर लिया उबाल कर, वो डाल देंगे। साथ में डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर दीजिएगा। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक के बाद डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर सिर्फ कलर के लिए यूज़ करेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा कप के जितनी सूजी। इससे ये recipe बहुत ही क्रिस्पी करारी सी बनकर तैयार होगी। ऊपर से डालेंगे खूब सारा हरा धनिया। ये सारी चीज़ें ना इतनी बढ़िया लगती हैं इस recipe में। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना। इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, इससे ही ना ये बहुत ही क्रिस्पी करारा एकदम खस्ता सा नाश्ता बनकर तैयार होगा। इसे आप ना दो से तीन घंटे के लिए भी रख देंगे तो भी ये बिल्कुल भी सौगी नहीं होगा और ना ही ये तेल पिएगा। सारी चीज़ें आपस में बढ़िया से मिला लें, हाथों से मिलाइएगा ताकि सारी चीज़ें एकदम बढ़िया से मिल जाएँ। और चने दाल का अगर आपने इस तरीके से नाश्ता नहीं बनाया है तो बनाकर देखिए ना, ये नाश्ता आपका भी फेवरेट हो जाएगा। बहुत ही मज़े का ये बनकर तैयार होता है। तो सारी चीज़ों को हमने आपस में बढ़िया से मिला लिया है और बहुत ही बढ़िया चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हुआ है। अब ये थोड़ा सा मसाला हाथ में लेंगे इस तरीके से। एक बड़े नींबू का साइज़ लिया है, इतना हमने इसका पोर्शन हाथ में लिया है। और इस तरीके से इसे गोल आकार देंगे और दूसरे हाथ की उंगलियों पे रख के इसे चपटा करेंगे। इस तरीके से जैसे हम आलू टिक्की जैसे बनाते हैं वैसे बनानी है और इसे ना थोड़ा सा पतला रखना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे मोटा नहीं करना है, पतला ही रखना है। अब ये नाश्ता बनकर तैयार है। अब कढ़ाई में इधर तेल गरम किया है और मैंने चेक कर लिया है तेल अच्छे से गरम हुआ है कि नहीं।
अब एक एक करके बनाते जाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। जितने आपके कढ़ाई या पैन में जगह हो उस हिसाब से इनको डाल के सेकेंगे। और मैं यहाँ पे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, शैलो फ्राई कर रही हूँ। जब नाश्ता कम तेल में बनकर तैयार हो जाए, एकदम बढ़िया सा क्रिस्पी सा, तो फिर हमें ज़्यादा तेल का क्यों इस्तेमाल करना। तो मैं तो हमेशा ज़्यादातर डीप फ्राई नहीं करती हूँ, हमेशा शैलो फ्राई ही करना पसंद करती हूँ। तो इस तरीके से ये कम तेल में अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और इनमें कोई फ़र्क नहीं लगता कि हमने डीप फ्राई नहीं किया है। आपकी चॉइस है, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई करिए या फिर आप शैलो फ्राई करिए। और इस तरीके से उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक इस नाश्ते को हमें उलट पलट करते हुए इसे हमें पलट पलट कर इन्हें सेकना है। उलट पलट करते हुए मीडियम आंच पे सेकिएगा, जिससे ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी, करारा, कुरकुरा बने। ऊपर नीचे दोनों की तरफ से अच्छे से ये सिके। जितने आप मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे ना, उतने ही लॉन्ग टाइम तक ये नाश्ता क्रिस्पी और करारा बना रहेगा। तो ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से सिक कर तैयार हो गया है। तो बस एक एक जैसे सिक गए सारे, तो बस इनको एक एक करके निकाल लेंगे एक प्लेट में। और ये नाश्ता अगर आप सुबह की भाग दौड़ में बनाना चाहते हैं तब भी बना सकते हैं। बच्चों को कुछ स्पेशल खाना हो या फिर आने वाले हो कोई मेहमान, तो आप चाय के साथ इन बड़ों को बनाकर खिला दीजिए। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़े के बनते हैं। अगर आपने चने दाल के बड़े इस तरीके से नहीं बनाए हैं तो एक बार ट्राई करिएगा, बहुत ही क्रिस्पी करारे बने रहेंगे और आप घंटों तक इन्हें रखेंगे तब भी ये बिल्कुल क्रिस्पी करारे बने रहेंगे। अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो।